हेलो प्यारे बच्चो कैसे हुआ आप बच्चो आज हम सीखेंगे आपकी क्लास फर्स्ट की इंग्लीज की फॉर्थ वक्षीट नेम ओप स्टुडेंट में बच्चो आपको अपना नेम लिखना है और डेट लिखनी है जिसने आप वक्षीट को सॉल करोगे हुमारा लर्निंग इरियए बच्चो रीडि़िंग एंड रायटिंग बच्चो पिषली दो वक्षीट में अपने लाइन लगाना सीखा था ठीक है अपने उल्टा यू बनाना सीखा था और लेफ्ट कर सीखा था राइट कर सीखा था आज शिखेंगे बच्चो आम सर्कल बन तो आप देखें यहाँ पर डोट लगी हुई है, जितनी भी डोट लगी हुई है, आपको उनके उपर पैंसिल चलानी है, ठीक है, इस तरह से आप शुरू करिएगा, ऐसे ही, ठीक है, आपको इनके उपर-उपर क्या बनाना है, पैंसिल चलानी है, आपको सुंदर सा बनाना है, इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं सरकल, कई पर छोटे सरकल हैं, कई पर बड़े सरकल हैं, तो आप इसको याद रख लीजिएगा, इसको सरकल बोलते हैं, ठीक है, जो आप गोल-गोल बनाते हो, आप सरकल बनाओगे, तो आपकी, जितने भी ये, आप सरकल बनाओगे उससे एक पिक्चर रेडी हो जाएगी आपकी ठीक है देखिए यहां पर उपर छोटे छोटे सरकल थे और नीचे बड़े बड़े सरकल है यह जो पिक्चर बनी हुए पूरे सरकल से ही बनी हुए ठीक है यहां पर हमें डोट लगाना डोट लगा कर दे दी गई है आपको उन डोट की हेल्प से सरकल बनाना है ठीक है सुन्दर सुन्दर बनाईएगा आप इस तरह से आपको बनानी है पिक्चर ठीक है को यह चोटी चोटी यह यह सरकल से क्या बनेगा आइस बन जाएंगे ठीक है यह नोज बन जाएगी और यह माउथ बन जाएगा हमने क्या बना दिया हमने तू आइस बना दी है वन नोज बना दिया है और वन माउथ बना दिया है यह बच्चो इसके हैंड बन जाएंगे ठीक है circle से क्या बन जाएंगे hand बन जाएंगे अब बच्चो इस तरह आपको की legs बनानी है leg बन जाएंगे ठीक है बस आपको indoors के उपर pencil को चलाना है और कुछ भी नहीं करना एक्स्टा ठीक है बच्चो आपको picture तो यहां पर draw करके दे रखी है बट आपको उसको पूरा करना है पूरा करने के लिए आप इसके उपर pencil से लाएगा अब बच्चो देखो circle बनाने से हमारी picture पूरी हो गई आपने क्या बना दिया जोकर बना दिया ठीक है जेफो जोकर अब आपको नीचे भी इसी तरह से बड़ी बड़ी डोट लगा रखिए इन पर आपको pencil से यह गुमाना है कै जब आप गुमा रहे हो तो आपको pencil उठानी नहीं है उठाओगे जब आपका एक circle पूरा हो जाएगा इस तरह से आपको बीच में से pencil उठाके नहीं बनानी है तो मैं दो line आपको बताऊंगी दो line आपको try कीजिएगा ठीक है तो यह आपका क्या बन रहा है circle अब बोलते जाएगे क्या है circle तो आपको अच्छी तरह से याद हो जाएगा c4 circle जब आप circle बना रहे हो तो आपको pencil उठानी नहीं है जब आपको circle पूरा हो जाएगा ना इस तरह से यहाँ आकर पूरा हो गया अब आप pencil उठाएगा ओके यह हो गया बच्चो आपका second line भी complete हो गई है बच्चो थर्ड और फोर्थ आपके लिए homework है तो आप वो खुद करिएगा ठीक है मैं आपको सिखा दिया circle बनाना तो आपकी जो आज की work sheet है मैं यही complete कर रहे हूँ यह दो जो line है वो आपका क्या है homework है ठीक है तो आप इसे complete कर लेजिएगा thank you झालो